आज का हमारा टॉपिक है mechanical energy. It is the sum of kinetic energy and potential energy of a body. इसको मैथमेटिकली हम रिप्रेजेंट करते हैं E is equal to K plus V, K for kinetic energy and V for potential energy. अब इसके ऊपर हमारे पेपर में क्वेश्चन आता है कि आपने ये प्रूव करना है कि mechanical energy आपकी कंजर्व रहती है for a freely freely falling body. अगर कोई बॉडी ऊपर से नीचे फ्रीली फॉल कर रही हो, जैसे आप छत से कोई पत्थर नीचे फेंक दो, तो उस केस में जो आपकी ए से लेके सी पॉइंट तक, मतलब जहाँ से आपने उसको ड्रॉप किया और सी जहाँ पे वो गिरा, वहाँ तक जो आपकी पोटेंशियल सॉरी mechanical energy होगी वो थ्रू आउट प्रोसेस आपकी सेम रहेगी। तो ये हम इसमें प्रूव करेंगे। Let us calculate kinetic energy, potential energy and total energy of a body falling freely under gravity. मतलब आपने उसको ड्रॉप करना है, ठीक है, और ग्रेविटी की हेल्प से वो नीचे की तरफ को मूव करेगी। Let M be the mass of the body held at A at a height H above the ground. हमने हाइट को एच मान लिया इस केस में। अब ए पॉइंट पे हम सबसे पहले इसको कैलकुलेट करेंगे। जब आपने ए पॉइंट पे उसको होल्ड करके रखा है तो उसकी वेलोसिटी कितनी हुई? जीरो, क्योंकि आपने उसको पकड़ा हुआ है। तो उस केस में काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी? जीरो, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी आपकी वेलोसिटी पे डिपेंड करती है। वेलोसिटी जीरो तो काइनेटिक एनर्जी भी जीरो। और पोटेंशियल एनर्जी आपकी, आपने ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी पढ़ी हुई है, इट इज एम जी, और कितनी हाइट है यहाँ पे इसकी? एच, ठीक है, तो एच है तो इसलिए आपका एम जी एच आ जाएगा। तो टोटल mechanical energy कितनी होगी? Kinetic energy plus potential energy. Kinetic energy है जीरो, पोटेंशियल एनर्जी है एम जी एच, तो टोटल mechanical energy आपकी ए पॉइंट पे होगी एम जी एच, ठीक है। ये हो गया आपका फर्स्ट पार्ट। अब हम सेकंड पार्ट पे आएंगे बी पॉइंट पे। अब बी पॉइंट पे जब आप एक्सप्रेशन करो तो एक चीज आपने बड़े अच्छे से समझनी है कि जो काइनेटिक एनर्जी है वो नीचे की तरफ को बढ़ेगी, मतलब स्पीड आपकी कैसी होगी, धीरे धीरे बढ़ती जाएगी जब आप नीचे की तरफ को आओगे। और जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो हाइट पे डिपेंड करती है ग्राउंड से। तो आपने जब भी काइनेटिक एनर्जी के एक्सप्रेशन को पढ़ना है तो आपने ऊपर से नीचे की तरफ को देखना है, और जब भी आपने पोटेंशियल एनर्जी की कैलकुलेशन करनी हो तो आपने नीचे से ऊपर की तरफ को देखना है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इसमें आपने अच्छे से समझनी है ये। तो हम मान लेते हैं कि जब आपकी बॉडी बी पॉइंट पे पहुंची तो उसकी वेलोसिटी है वी वन, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी तब? हाफ एम जो मास है उसका और वी वन उसकी वेलोसिटी एट बी, ठीक है, तो वी वन का स्क्वायर। फिर हमने एक एक्सप्रेशन पढ़ा हुआ है V square minus U square equal to two A S. तो यहाँ पे वी की जगह हो जाएगा वी वन, यू आपका शुरू में वेलोसिटी है वो है आपकी जीरो, एक्सेलरेशन जी दे रहा है, और काइनेटिक एनर्जी की बात हो रही है तो डिस्टेंस कहाँ से लोगे, ऊपर से नीचे, जो मैंने आपको समझाया। तो ये लेंगे हम एक्स, टू जी एक्स। तो वी वन की वैल्यू यहाँ पे टू जी एक्स पुट कर देंगे, तो अब आपकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो बन जाएगी half M two G X. तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी कैलकुलेट करके, एम जी एक्स।
अब हम बात करेंगे पोटेंशियल एनर्जी एट बी। तो मैंने आपको कहा पोटेंशियल एनर्जी कहाँ से कहाँ कैलकुलेट होती है, ग्राउंड से आप कितनी हाइट पे हो। तो बी पॉइंट पे ग्राउंड से आप कितनी हाइट पे हो, एच माइनस एक्स। तो जो आपकी पोटेंशियल एनर्जी है उसमें अब हाइट आपने क्या लेनी है, H minus X, M G H minus X. तो ये बन जाएगा M G H minus M G X. Total mechanical energy कितनी होगी, M G X kinetic energy plus potential energy कितनी है, M G H minus M G X, जो यहाँ से आप ले लेनी है। फिर से mechanical energy कितनी होगी, एम जी एच। तो इक्वेशन टू में भी आपकी सेम mechanical energy आ रही है जैसे इक्वेशन वन में आई थी। अब एट पॉइंट सी आ जाओ। एट पॉइंट सी वेलोसिटी हमने v मान ली, तो आपकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, हाफ एम वी स्क्वायर। फिर से वही एक्सप्रेशन। अब आपने काइनेटिक एनर्जी की बात हो रही है तो अब आपने ए से मेजर करना है, कहाँ पे पहुँच गए हो, सी पे। तो ए से आप कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया आपने, एच डिस्टेंस ट्रैवल किया, क्योंकि ऊपर से नीचे देखना है, काइनेटिक एनर्जी की बात हो रही है। तो ए से देखना है तो सी तक आपने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, एच। तो काइनेटिक एनर्जी के केस में आपने हाइट कितनी लेनी है, एच। तो we square कितना हो गया, टू जी एच। यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो ये बन जाएगा एम जी एच कैलकुलेशन के बाद, ठीक है, we square की वैल्यू पुट की। फिर पोटेंशियल एनर्जी एट सी, अगर पोटेंशियल एनर्जी की बात करें तो ग्राउंड से कितना ऊपर हो, जीरो, आप ग्राउंड पे ही हो अब। तो इस केस में अगर आप ग्राउंड पे हो तो आपकी पोटेंशियल एनर्जी भी कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है, क्योंकि हाइट आपकी जीरो होगी ग्राउंड से। तो mechanical energy कितनी होगी, एम जी एच। तो तीनों ही केस में हम देख रहे हैं कि आपकी mechanical energy कैसी है, सेम है। तो इसमें जो इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बताई कि काइनेटिक एनर्जी के केस में हाइट ऊपर से नीचे की तरफ देखनी है और पोटेंशियल एनर्जी के केस में हाइट आपने नीचे से ऊपर की तरफ को देखनी है। ये इंपॉर्टेंट बात है इस आर्टिकल को समझने के लिए, ठीक है। इसके बाद हम इसके कुछ डायग्रामेटिकली एक्सप्रेशन समझेंगे। At A energy is entirely potential energy. A point पे आपकी सारी एनर्जी कितनी, किसके बराबर है, पोटेंशियल एनर्जी के बराबर, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे क्या है, जीरो। तो ये ए पॉइंट पे ये देखो पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम ली हुई है हमने, ये पोटेंशियल एनर्जी का कर्व है यहाँ से। एट ए आपकी कौन सी एनर्जी है, potential energy, kinetic energy dotted line से ली है तो कितनी है, जीरो। एट सी डॉटेड आपका मैक्सिमम हो गया, डॉटेड यहाँ पहुँच गया है और आपका जो पोटेंशियल एनर्जी है वो यहाँ पे है। तो सी पॉइंट पे ग्राउंड पे जब आप पहुंचोगे तो पोटेंशियल एनर्जी आपकी जीरो हो जाएगी और काइनेटिक एनर्जी आपकी मैक्सिमम हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपने डायग्राम जरूर बनाना है। और इन बिटवीन अगर आप लेते हो, कहीं पे भी बीच में इस पॉइंट पे आ जाते हो, तो आपकी जो टोटल एनर्जी है it is partially potential and partially kinetic, मतलब कुछ आपका हिस्सा काइनेटिक एनर्जी का होगा और कुछ हिस्सा आपका पोटेंशियल एनर्जी का होगा जब आप बीच में कहीं हवा में हो, ठीक है ना, ग्राउंड पे ना टॉप पे। तो उस केस में आपकी पार्शियली पोटेंशियल और पार्शियली काइनेटिक एनर्जी होगी। इसके बाद एक और बड़ा इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है मास एनर्जी equivalence.
Energy can be transformed into mass and mass can be transformed into energy. आप एनर्जी को मास में कन्वर्ट कर सकते हो और मास को एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हो। ये आपका मास एनर्जी equivalence कहता है। E is equal to M C square. तो इसको मैं एक न्यूमेरिकल से समझाने की आपको कोशिश करूँगा। If 2000 kg of water is heated from 0 degree to 100 degree Celsius, what will be corresponding increase in mass of water? आपने 2000 किलोग्राम का एक किलोग्राम वाटर लिया हुआ है और उसको आपने 0 से 100 डिग्री पे बॉयल कर दिया। 100 डिग्री पे बॉयल करेगा, नेचुरल सी बात है, आपको होता है बॉइलिंग पॉइंट होता है। तो जब आपने उसको बॉयल किया और कंटेनर को बिल्कुल बंद रखा हुआ है, ठीक है, उससे आपने हीट बाहर नहीं निकलने देनी है, तो उस केस में ये कहता है कि जब आपने उसको हीट दे दी तो क्योंकि ये ऊपर वाला रिलेशन क्या कह रहा है कि एनर्जी देने से उसका मास बढ़ना चाहिए, तो वो कह रहा है कि कितना मास बढ़ेगा वो आपने कैलकुलेट करना है। तो मास 2000 केजी है और जो आपका, इसको आपने ग्राम में कन्वर्ट किया, फिर टेम्परेचर चेंज आपका 100 डिग्री सेल्सियस है और आपकी सी स्पेसिफिक हीट हम इसको कहते हैं, स्पेसिफिक हीट आपकी 1 कैलोरी पर ग्राम पर केल्विन दी हुई है, ठीक है। तो ये रिलेशन आप आपकी सिक्स सेवन्थ यूनिट में पढ़ोगे। Heat energy gained, heat energy gained होती है specific heat mass change in temperature. तो ये डायरेक्ट रिलेशन अभी याद कर लेना आपने, वैल्यूज इसमें पुट कर दी मैंने जो आपको दी हुई है ऊपर, तो आपका जो आंसर है वो कैलोरीज में कैलोरीज में आएगा क्योंकि सी, आपने सीजीएस सिस्टम को लिया हुआ है two into ten star eight calories, ठीक है। अब इसको मैं जूल में कन्वर्ट करूँगा तो एक कैलोरी होता है 4.2 जूल के बराबर, तो एक कैलोरी 4.2 जूल के बराबर होती है, तो इसको 4.2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका जो आंसर आ जाएगा 8.4 point four into ten star eight joules. तो इसके, इससे एक मैथमेटिकल रिलेशन भी आपको याद रहेगा कि वन कैलोरी कितना होता है 4.2 जूल के बराबर। जूल ऐसा ही यूनिट है। फिर इंक्रीज इन मास, तो यहाँ से हम निकालेंगे ये वाला रिलेशन, एम कितना आ जाएगा ई बाय सी स्क्वायर। तो यहाँ पे हमने वैल्यू पुट की तो इंक्रीज इन मास आ गया point nine three three into ten star minus eight, ये ध्यान रखना माइनस एट है के जी, बहुत कम इंक्रीज हुआ, टेन स्टार माइनस एट आप समझ सकते हो बहुत छोटी क्वांटिटी है, लेकिन इंक्रीज हुआ, जिससे हम बता सकते हैं कि जब भी आप किसी ऑब्जेक्ट को हीट देते हो तो उसका मास इंक्रीज करता है, ठीक है। उसके बाद एक और न्यूमेरिकल हम करेंगे कन्वर्जन के ऊपर कि आप एक एनर्जी को दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हो। A rubber ball falls on a floor from a height of 19.6 meter. Calculate the velocity with which it strikes the ground. To what height will the ball rebounds if it loses 25% of its energy on striking the ground?
तो ये बोलता है पहला तो ये है कि आप ये निकालो कि कितनी वेलोसिटी जब उसको आपने नीचे फेंका, ड्रॉप किया, तो कितनी वेलोसिटी से उसने ग्राउंड को हिट किया, पहला काम, ठीक है। दूसरा ये बताना है कि अगर गिरने से उसकी एनर्जी लॉस, टकराने से एनर्जी लॉस होती है तो वापस वो कितना हाइट पे आएगा। पहला कितना था 19.6, तो क्योंकि एनर्जी लॉस है तो नेचुरल सी बात है इससे कम ही होगा, पहला हिंट तो यहीं से मिल जाएगा। तो आपने हाइट ले ली, energy loss 25%, on striking the floor kinetic energy किस में कन्वर्ट होगी, पोटेंशियल एनर्जी में। थोड़ी देर के लिए जब वो रुकेगा, थोड़ी देर के लिए जब रुकेगा तो आपके रुक के जो एनर्जी पोजेस होती है, आपने बोला ना रेस्ट पे जो एनर्जी पोजेस करता है वो होती है पोटेंशियल एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर आ जाएगी, पोटेंशियल एनर्जी के बराबर। फॉर्मूला दोनों का आपको पता है, यहाँ से वेलोसिटी आप निकाल सकते हो, एच की वैल्यू आपको पता है, तो ये आ जाएगा वेलोसिटी 19.6 मीटर पर सेकेंड। तो ये आपकी वेलोसिटी आ गई जब आपने उसको हाइट 19.6 मीटर से ड्रॉप किया, ठीक है। अब बोलता है 25% एनर्जी लॉस हो गया है तो final energy must be 25% less, मतलब 75 बाय 100 होगी, ठीक है। 25% लेस का मतलब होता है 100 से 75 रह जाएगी, तो 75 by 100 of initial energy रह जाएगा। तो 75 by 100 M G H one, पहले पहले एम जी एच वन और बाद में कितनी होगी M G H two. M G से एम जी कट गया तो एच टू कितना आ गया 14.7 मीटर, जो कि 19.6 से कम है, ठीक है। तो हमने कहा ना कि 25% अगर लेस हो जाएगी तो सिर्फ इतना ही वो ऊपर जा पाएगा 14.7 मीटर तक, ठीक है। इसमें एक चीज़ और आपने समझनी है, या आप बुक से पढ़ लेना, different forms of energy. Different forms of energy में आपके पास हीट एनर्जी रहता है, इंटरनल एनर्जी रहती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी रहती है, केमिकल एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी। ये चीज़ें आपने बुक से पढ़ लेना, अगर कोई डाउट होगा तो मुझसे पूछ लेना, ठीक है।